हाय एवरीवन, स्वागत है आपका rs creation study channel में। तो आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं जो कि meg14 का है, block 8 non fictional prose unit first, Premchand his life and times. ये जो था ओरिजिनली हिंदी में वर्क सबसे पहले पब्लिश हुआ था, ये था kalam ka sipahi था इसका टाइटल। इसका जो है इंग्लिश में टाइटल था ये Premchand his life and times. इसको जो है हिंदी में लिखा था Amrit Rai ने, जो कि Premchand के बेटे हैं। और ये जो वर्क है ना, इसमें Premchand की बायोग्राफी बताई हुई है, Premchand के लाइफ के बारे में बताया हुआ है, जो कि बहुत ही famous Hindi and Urdu writer रहे हैं अपने टाइम के। और इसको ट्रांसलेट किया है हरीश त्रिवेदी ने। तो ये जो वर्क है ये काफ़ी फेमस था और Amrit Rai ने जो है 1963 में जो है इस वर्क के लिए साहित्य अकेडमी अवार्ड भी जीता था। और Amrit Rai ने ये जो वर्क है ये 640 पेज में लिखा हुआ है। तो हम इस वर्क के जो है बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स देखने वाले हैं, क्योंकि आपको ignou की बुक में वो चैप्टर्स ही दिए हुए हैं। तो ये जो चैप्टर्स हैं ये 5 चैप्टर्स हैं आपका, second chapter, twelfth chapter, nineteenth, twenty five and thirty three chapter. तो ये 5 चैप्टर की हेल्प से आपको पता चलेगा कि जो, अ, मुंशी, अ, Premchand जी थे वो किस तरह के व्यक्ति थे और कै-, कैसे वो राइटिंग लिखते थे, उन्होंने सोसाइटी में अपना क्या कंट्रीब्यूशन दिया था, उनके व्यूज़ क्या थे, ये सारी चीज़ें हमें पता चल जाएंगी इन्हीं 5 चैप्टर से। तो इनको पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो Amrit Rai है ना, वो इस वर्क को जो है एज अ डॉक्यूमेंट्री और बायोग्राफी नहीं मानते हैं Premchand की। वो इसको ऐसे कंसीडर करते हैं कि वो ये जो वर्क है ये एक नॉवल है और इसका जो मेन प्रोटैगनिस्ट है वो Premchand है, इनका फादर है, ठीक है। तो ये इस वर्क को ऐसे मानते हैं। और ये जो हरीश त्रिवेदी थे, इनको ये वर्क इतना ज़्यादा पसंद आया था जब इन्होंने पढ़ा था, तो इन्होंने जो है ट्रांसलेट कर दिया था इसको इंग्लिश में। और इन्होंने कहा है कि Amrit Rai ने जो है बहुत ही लाइवली और आइडियमिस्टिक स्टाइल में इस वर्क को लिखा है। ये जो वर्क है ये इसीलिए इतना ज़्यादा अच्छा है और इतना ज़्यादा फेमस है क्योंकि इसमें जो Amrit Rai है ना, इन्होंने अपने फादर को बहुत सी जगह पे क्रिटिसाइज़ भी किया है। मतलब उन्होंने उनकी सिर्फ और सिर्फ अच्छी इमेज दिखाने की ही कोशिश नहीं करी हुई है, कई जगह पे क्रिटिसाइज़ भी किया हुआ है। जैसे उनका बहुत ज़्यादा ऑब्सेशन था कि उनकी खुद की प्रेस हो, मतलब जो प्रिंटिंग, प्रिंटिंग प्रेस होती है वो खोलना चाहते थे वो, और इस प्रेस को खोलने के लिए उन्होंने जो है अपना सब कुछ लुटा दिया था। उनके पास मतलब इतने ज़्यादा पैसे थे नहीं, तो उन्होंने जो है सब कुछ इस प्रेस के ऊपर लुटा दिया था, जबकि ये प्रेस जो थी उनकी इतनी ज़्यादा, अ, चली नहीं थी, फ्लॉप हो गई थी। और भी बहुत जगह पे जो Amrit Rai है उन्होंने अपने फादर को क्रिटिसाइज़ किया और उनकी लाइफ को जो है एज it is दिखाने की कोशिश की है, कुछ भी तोड़ मरोड़ के नहीं दिखाया है इस बायोग्राफी में। तो ये जो बायोग्राफी है ना, इसका नाम जो है kalam ka sipahi क्यों रखा गया है, क्योंकि यहाँ पर जो सिपाही जो है Premchand को बोला गया है और कलम जो है एक तरह का वेपन बताया गया है, हथियार बताया गया है, जिसके माध्यम से जो Premchand जी थे वो सोसाइटी के जो इविल चीज़ें होती थी उनके ऊपर डायरेक्ट वार करते थे और अपनी, अपने पेन से जो है सोसाइटी में अपना कॉन्ट्रीब्यूशन देते थे। इसीलिए इसका जो टाइटल है वो kalam ka sipahi है, मतलब, अ, a soldier with a pen.
तो सबसे पहले जो है इस बायोग्राफी में जो है Amrit Rai ने इनका इंट्रोडक्शन दिया हुआ है, Premchand के इंट्रोडक्शन के बारे में बताया हुआ है कि Premchand जो थे, हम सब जानते हैं कि बहुत ही फेमस इंडियन राइटर थे जो कि हिंदी और उर्दू में लिखा करते थे और ट्वेंटियथ सेंचुरी के जो है इनको सबसे प्रसिद्ध लेखकों में माना जाता है। और ये जो थे ना बहुत ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पर्सन थे, टैलेंट वाले इंसान थे, लेकिन ये जो थे बहुत ही सिंपल और हम्बल किस्म के इंसान थे। इनकी सिंपलसिटी का जो बहुत ही फेमस एग्जाम्पल है वो इनका एक फोटोग्राफ है जिसमें ये जो है ये बहुत ही सिंपल तरीके से धोती और कुर्ता पहने हुए बैठे हुए हैं और पाँव में इन्होंने जूते पहने हुए हैं और ये जो लेफ्ट पाँव का जूता है वो जो है फटा हुआ है और ये जो है यहाँ पर बैठे हुए हैं और इस जो इनका जूता फटा हुआ है इसके ऊपर जो है एक हरिशंकर बहुत ही फेमस राइटर है, तो इन्होंने जो है फ्रेम Premchand के फटे जूते नाम का एक जो है बहुत ही फेमस वर्क लिखा हुआ है। ये बहुत ही फेमस वर्क है, आप इसको पढ़ सकते हैं। तो यहाँ से हम देख सकते हैं कि Premchand जी बहुत ही साधारण व्यक्ति थे, मतलब ये जो थे एक कॉमनर थे विद एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी टैलेंट, ठीक है। अब जो है हम देखते हैं सेकंड चैप्टर को। तो सेकंड चैप्टर में जो है यहाँ पर Premchand जो है डिस्कवरी करते हैं पावर ऑफ हिज पेन की जो पेन है उसकी पावर कितनी ज़्यादा है और यहाँ पर हम देखेंगे कि वो कैसे जो है रिलेट हुए राइटिंग के साथ और रीडिंग के साथ इतने ज़्यादा वो अटैच हो गए। तो ये जो चैप्टर है इस चैप्टर में Premchand के चाइल्डहुड को बताया गया है। यहाँ पर ये जो है इनका जन्म जो है बनारस यूपी में होता है, लम्ही गाँव में 1880 में। और ये जो मुंशी Premchand थे इनका बचपन का नाम जो था धनपत राय था। इनका जो Premchand है वो पेन नेम है जो इन्होंने बाद में रखा था। और इस चैप्टर में बताया हुआ है कि कैसे वो जो थे बचपन में इतने ज़्यादा शैतान थे, मतलब क्यूट थे और वो जो थे प्रैंक किया करते थे लोगों के साथ और जो पेड़ होते थे वहाँ से कच्चे पक्के आमों को तोड़ा करते थे, कजाकी के साथ खेला करते थे और बाकी बच्चों के साथ जो है कहानियाँ सुनाया करते थे और सुनते थे। और जैसे ही वो आठ साल के होते हैं और तब से जो है उर्दू और पर्शियन सीखने लग जाते हैं। और जब वो आठ साल के होते हैं तभी उनकी जो मदर होती है उनकी डेथ हो जाती है और उनके जो फादर हैं वो दूसरी शादी कर लेते हैं, लेकिन उनकी जो स्टेप मदर होती है ना वो उनको वैसा प्यार नहीं दे पाती है और वो जो है उनसे काफ़ी झगड़ा होता है उनका। और काफ़ी बार उनकी राइटिंग में आप देख सकते हैं कि वो जो थे अपनी मदर के लॉस की, उनके डेथ के बारे में बहुत ज़्यादा लिखते थे अपने वर्क में। और इनके जो फादर थे वो बहुत ज़्यादा बिजी रहते थे, तो ये जो Premchand थे एकदम अकेले थे और ये जो थे बहुत ही छोटी उम्र से किताबों से जुड़ जाते हैं इस कारण से, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा अकेले होते हैं और काफ़ी टाइम जो है अपना रीडिंग में बिताते हैं, बहुत सारी टेल्स पढ़ते हैं, स्टोरियाँ पढ़ते हैं, मैजिक की, सस्पेंस की, रोमांस की। और तभी उन्होंने जो है खुद भी लिखना स्टार्ट कर दिया था सोलह सत्रह साल की उम्र में। और वो जो थे हमेशा अपने आसपास की चीज़ों से रिलेटेड लिखा करते थे, मतलब रियलिस्टिक चीज़ें लिखा करते थे, जो सोसाइटी में जो रेलेवेंस चीज़ें होती थी उनके बारे में लिखते थे और रियल चीज़ों के बारे में और सोशल ईविल जो सोसाइटी में बुरा हो रहा होता था उसके ऊपर लिखते थे। बहुत सारे ऐसे टॉपिक होते थे जिनके ऊपर कोई बोलना तक बोलता तक नहीं था और मुंशी Premchand जी तब जो थे उन टॉपिक्स के ऊपर लिखते थे। तो इस चैप्टर में ये भी बताया गया है कि इनका जो फर्स्ट वर्क था वो कैसे इन्होंने लिखा और कहाँ से इंस्पायर होकर के लिखा। इनका जो फर्स्ट वर्क था वो था एक अय्याशी अंकल के ऊपर, जिसको जो है गांव वाले पीट पीट करके गांव से निकाल देते हैं, क्योंकि उसने जो है एक औरत को जो है मोलेस्ट करने की कोशिश की होती है। एक जो सफाई करने वाली, काम करने वाली औरत होती है, उसको सेक्सुअली हरेस किया होता है। तो ऐसा करने पर उस अंकल को जो है जॉब से भी निकाल दिया जाता है और ये सब जो है सिर्फ और सिर्फ एक पेन की हेल्प से होता है। उस अंकल को जो है सस्पेंड कर दिया जाता है उसके जॉब से। तो यहाँ पर जो है Amrit Rai ने बताया है कि कैसे Premchand जो है इनको पता चलता है कि यहाँ पर ये डिस्कवरी करते हैं कि पावर ऑफ पेन, जो पेन की पावर है वो कितनी ज़्यादा है। ये जो पेन की पावर है ना, ये जो है ब्रूटल फोर्स से भी कई गुना ज़्यादा है। वो डंडे, लाठियाँ, इन सारी चीज़ों से बहुत बड़ी है पेन की फोर्स। और यहाँ पे ये कहते हैं कि and from now his pen would be his shield as well as his sword. तो उनका जो पेन है वही उनकी ढाल भी होगी, वही उनकी शॉर्ट भी होगी, मतलब वेपन भी होगा, तलवार भी होगी। और इसके बाद वो डिसाइड कर लेते हैं कि वो जो है सोशल इविल के ऊपर लिखेंगे, ना कि वो जो है जो रोमांटिक टेल्स होती हैं, जो हॉरर स्टोरीज होती हैं, वैसे स्टोरीज के ऊपर वो नहीं लिखते हैं। वो सोसाइटी के ऊपर लिखते हैं और लोगों को जो है जागरूक करते हैं अपने वर्क से। आप यहाँ से पता लगा सकते हो कि ये कितने बड़े राइटर थे। इन्होंने अपने पूरे लाइफ टाइम में लगभग 300 शॉर्ट स्टोरीज और नॉवल लिखे हैं और बाकी के जो एसे और बाकी का जो वर्क है वो तो अलग से इन्होंने लिखा हुआ है। तो ये बहुत ज़्यादा फेमस राइटर थे अपने टाइम के। तो जो नेक्स्ट चैप्टर है वो है ट्वेल्थ चैप्टर। यहाँ पर जो है हैप्पी डेज बताए गए हैं गोरखपुर में 1916 में। तो यहाँ पर Premchand जी टीचर बन गए थे जो स्कूल होता है वहाँ पर गवर्नमेंट, और यहाँ पर इनका बेटा भी पैदा हो जाता है, ये फादर बन जाते हैं। तो महावीर प्रसाद नाम के एक राइट एक व्यक्ति होते हैं जो उनका जो वर्क है उसको बाद में जो है पब्लिश भी करते हैं ये महावीर जी। तो इनसे जो है यहाँ पर इनको रियलाइज़ होता है कि इनका ग्रेट पोटेंशियल हिंदी राइटिंग के लिए। तो यहाँ पर ये जो है उर्दू में तो ये पहले से वर्क लिखते थे, लेकिन हिंदी में अब ये वर्क लिखना स्टार्ट करते हैं। और हिंदी में, उर्दू में जब जब हिंदी में इन्होंने वर्क लिखना स्टार्ट किया था ना, तब तक ये हिंदी के, तब तक ये उर्दू के बहुत अच्छे राइटर थे, फेमस राइटर बन चुके थे, उर्दू लैंग्वेज में अपना नाम बना चुके थे। तो Premchand के लिए अपनी जो फैमिली थी ना, उसी को वो अपनी दुनिया मानते थे, वर्ल्ड मानते थे। लेकिन वो नैरो माइंडेड इंडिविजुअल नहीं थे। यहाँ पर आप ये पॉइंट नोट कीजिए कीजिए यहाँ पर वो जो है फैमिली पूरे देश को मान रहे हैं, जो पूरा देश है वो उनकी लार्ज फैमिली है। और इसके बाद जो है वो अपनी राइटिंग से जो है लोगों को इन्फ्लुएंस करना स्टार्ट करते रहते हैं अपनी कलम की हेल्प से। और Premchand जी जो थे गांधी के विचारों से बड़े प्रभावित प्रभावित थे। उन्होंने जो है एक, क्योंकि उनको गांधी जी जो थे एक नई तरह के लीडर लगते थे, जो लोगों की सचमुच में हेल्प करते थे, उनको सर्व करते थे। और गांधी जी के जो आइडियाज़ थे ना, ट्रुथ और नॉन वायलेंस, जो Premchand जी थे इनमें विश्वास रखते थे, इनको मानते थे।
तो इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, जब गांधी जी ने जो है नॉन कॉर्पोरेशन मूवमेंट स्टार्ट की थी तो उन्होंने जो है लोगों से अपील की थी कि वो गवर्नमेंट जॉब छोड़ दें और जो बाहर का सामान है फॉरेन के सामान को का बहिष्कार कर दें। तो इवन जो Premchand जी थे उनकी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी नहीं थी, तब भी उन्होंने जो है वो सक्सेसफुल टीचर बन चुके थे और तब भी उन्होंने अपनी जो जॉब थी गवर्नमेंट जॉब उसको छोड़ दिया था गांधी जी के कहने पे। और इस तरह से उन्होंने जो है जो इंडिपेंडेंस की लड़ाई थी उसमें अपना कंट्रीब्यूशन दिया था। तो इसके बाद वो जो है अपना वर्क वर्क के ऊपर पूरा का पूरा फोकस कर देते हैं जब वो जॉब छोड़ देते हैं और बहुत सारे वर्क लिखते हैं देश के लोगों को जागरूक करने के लिए। और एक और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट बताया गया है इस चैप्टर में वो ये है कि वो जो थे अपने जो उनका जो बिहेवियर बताया गया है जो मुस्लिम एम्प्लॉयज़ थे उनकी तरफ, वो कभी भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं करते थे उनके साथ और वो जो थे अपने बच्चों को उनके साथ खेलने देते थे जो मुस्लिम एम्प्लॉयज़ होते थे और उनके बच्चों के साथ भी मिक्स होने देते थे, खेलने देते थे। तो वो कभी भी भेदभाव नहीं करते थे मुस्लिम और हिंदू में। तो जो नेक्स्ट चैप्टर है वो है नाइनटीन्थ चैप्टर। ये जो है ऑल अबाउट रंगभूमि है। तो ये जो रंगभूमि है ये वर्क था एक इनका जो कि चौगान है हस्ती नाम से पब्लिश हुआ था और ये जो था 1922 से लेकर के 24 के बीच में इसको लिखा गया था। Premchand ने जो है अपने देश को लेकर के जो चिंताएं हैं वो इस वर्क में दिखाई हुई है। इस नॉवल में उनके ये जो कंसर्न है वो रिफ्लेक्ट होते हैं और इन्होंने इसमें जो है एक सूरदास नाम के एक ओल्ड बैगर को बताया हुआ है इस वर्क में। और इस वर्क में जो है स्वतंत्रता के आंदोलन के संघर्ष को दिखाया हुआ है, अपनी कर्म भूमि के लिए अपने कर्तव्य को दिखाया हुआ है Premchand जी ने। और इस चैप्टर में ये भी बताया गया है कि कैसे उनके ऊपर जो है प्लेगरिज्म का चार्ज लगता है, मतलब साहित्य चोरी का चार्ज लगते हैं और कैसे वो खुद को जो है डिफेंड करते हैं इस सिचुएशन में। इसके बाद जो है क्योंकि उनकी जॉब तो उन्होंने छोड़ दी होती है, इसके बाद वो जो है एक लिटरेरी एडवाइज़र बन जाते हैं गंगा पुस्तक मेला में, जो कि एक जो है पब्लिशर हाउस होता है लखनऊ में, जहां उन्हें सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ मिलते हैं पर मंथ। तो अब आगे देख लेते हैं कि ये जो फिफ्थ ट्वेंटी फिफ्थ चैप्टर है इसमें Premchand जी ने जो है अपने कंट्री के लोगों को जागरूक करने की कोशिश की है। अपना एक वर्क है हंस, इसके थ्रू, और जो राइटिंग है उसके थ्रू उन्होंने प्रिपेयर होने के लिए बोला है लोगों को स्वराज के लिए 1930 में। तो यहाँ पर ये जो चैप्टर है इसमें बताया गया है कि 1930 के टाइम पे जो था, जो वाइस रॉय थे उन्होंने जो है कर्ट रिप्लाई दिया था गांधी जी की शर्तों का जो मांगे थी उनकी 1930 में। तो उसके बाद जो है पूरा देश खड़ा हो गया था फाइट करने के लिए और नमक कानून को तोड़ने के लिए। तो गांधी जी ने भी जो है दांडी यात्रा शुरू कर दी थी 25 अप्रैल 1930 को। और Premchand जी ने भी अपनी कलम का यूज़ कर, करना स्टार्ट कर दिया था और अपने देशवासियों को संदेश देना स्टार्ट कर दिया था कि रेडी हो जाइए, तैयार हो जाइए फाइट करने के लिए, पूर्ण स्वराज पाने के लिए। और अपनी राइट ये जो राइटिंग है इनकी हंस, इसके थ्रू इन्होंने जो है लोगों को जागरूक किया। और इनके और भी बहुत सारे वर्क थे, जैसे ये जो थे वर्क करते थे न्यू लिटरेरी पॉलिटिकल मंथली में, और इन्होंने जो है अपनी बहुत सारी राइटिंग जो स्टोरीज और आर्टिकल थी उनको लगातार लिखते रहे थे ये इस दौरान। और इस टाइम में इनका जो ये जो हंस वर्क था ना, इसके लिए इनको जो है सेडिशन राइटिंग का चार्ज भी लगा था, जिसके लिए इनको जो है वन थाउजेंड रुपीज़ देने पड़े थे ब्रिटिशर सरकार को, क्योंकि उस टाइम जो थे सेडिशन का चार्ज लगा देते थे ब्रिटिशर जो थे इंडियन के वर्क के ऊपर। सेडिशन का चार्ज होता है देशद्रोह का चार्ज एक तरह से, ठीक है, मतलब ब्रिटिशर किसी के ऊपर भी लगा देते थे वो लोग उस टाइम। और इसी टाइम इनकी जो वाइफ थी ना वो भी कांग्रेस में कांग्रेस में जो है एक्टिविस्ट बन गई थी और उन्हें भी जो है धरना देते हुए अरेस्ट किया गया था लखनऊ में 20 नवंबर 1930 को। और Premchand जी जो थे अपनी राइटिंग से अपील कर उन्होंने अपील करने की कोशिश की थी यंग जमींदारों को भी, उनको यूनाइट करने की कोशिश की थी और अपने कंट्री के लोगों के लिए खड़े होने के लिए उनको कहा था। तो जो नेक्स्ट चैप्टर है वो है थर्टी थर्ड चैप्टर। यहाँ पर Premchand जी जो है डीपली डिस्टर्ब्ड बताए गए हैं, जो कि गल्फ वाइड हो रहा है, मतलब जो गल्फ है दिन, जो खाई है दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है हिंदी और उर्दू के बीच में। तो Premchand जी इस चैप्टर में क्या है, दिल्ली आते हैं अपने फ्रेंड जितेंद्र के साथ और यहाँ पर जो है उद्घाटन करते हैं हिंदुस्तानी सभा का जामिया मिलिया में। और Premchand जी जो है बहुत टेंस होते हैं क्योंकि उनको जो है बहुत ज़्यादा टेंशन होती है जो हिंदी और उर्दू के बीच में खाई बढ़ती जा रही है दिन प्रतिदिन। और इनका मानना होता है कि ये जो खाई है ना ये ब्रिटिशर के कारण बढ़ रही है, इनकी जो पॉलिसीज़ बनाते हैं ये जानबूझ करके ऐसी पॉलिसीज़ बनाते हैं क्योंकि इनका तो पहले से ही काम था ना फूट डालो और राज करो। और इसके लिए Premchand जो है लाहौर में आर्य भाषा सम्मेलन में भी जाते हैं और वहाँ पर जा कर के जो है इस बारे में बात करते हैं और सबको जो है हिंदी और उर्दू के बीच में जो बढ़ती हुई खाई है उसके बारे में जागरूक करने की कोशिश करते हैं, उनको बताने की कोशिश करते हैं। और वो जो है लोगों को जो है लोगों से रिक्वेस्ट करते हैं कि वो जो है एक ब्रिज का काम करे और वो खुद भी ब्रिज का काम करते हैं इस खाई को भरने के लिए। क्योंकि जो Premchand जी थे ना, इनको बिल्कुल भी पसंद नहीं था कि जो हिंदी है वो हिंदुओं की लैंग्वेज है और जो उर्दू है वो सिर्फ मुसलमानों की लैंग्वेज है, क्योंकि Premchand को पता था ये सब ब्रिटिशरों का किया हुआ है और अगर ऐसे ही हिंदू मुस्लिम जो है एक दूसरे की लैंग्वेज को बुरा भला बोलते रहे और नफरत करते रहे तो वो लोग एक दूसरे से बहुत ज़्यादा दूर हो जाएंगे और एक दूसरे की लैंग्वेज को यूज़ करना बंद कर देंगे और ऐसे जो है हिंदू और मुस्लिम के बीच में जो खाई है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और बहुत ज़्यादा लड़ाई हो जाएगी। और अपना ये जो मैसेज है ना ये फैलाने के लिए वो अलग अलग जगह गए और उन्होंने जो है लोगों को जागरूक करना स्टार्ट कर दिया, इस खाई को भरने के लिए कहा और लोगों को जो है एकता का मैसेज दिया, लोगों को यूनाइट करने की कोशिश की अपनी राइटिंग के माध्यम से और लोगों को पर्सनली मिल करके भी। और ये जो इस ये जो थे ना इस लैंग्वेज डिस्क्रिमिनेशन को ख़त्म करना चाहते थे और लोगों को जो है हिंदू और मुस्लिम को यूनाइट करना चाहते थे। लेकिन वो जो थे ना इसमें ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हुए थे, फेल हो गए थे, लेकिन फिर भी उन्होंने पूरी कोशिश की थी। जैसा कि हम सब जानते हैं कि इंडिया के जो दो हिस्से थे ना वो होकर के रहे थे, इंडिया और पाकिस्तान। तो ये जो यहाँ पर जो Amrit Rai हैं इन्होंने जो है Premchand को एज अ पीस मेकर बताया है, हिंदू एंड उर्दू के बीच में एज अ ब्रिज का काम करते हुए बताया हुआ है। तो यहाँ पर ये जो हमारी समरी है ये ख़त्म हो जाती है। आई आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Bye bye.